हालो फ्रेंज, वेलकम बैक टू सीजी जॉब एजुकेशन, साथियों, 36 गड में शिक्षकों की भरती होने वाली है, लेकिन वर्तमान में आरक्षन का मुद्दा किसी से छीपा हुआ नहीं है, आरक्षन विध्यक तो सरकार द्वारा बनाया गया, वो तब तक लागू नहीं बने होगा, जब तक उसको राजेपाल महोदाय द्वारा सिग्निचर न किया जाए, तो इस यहां रुका हुआ था, इसको लेकर राजनितिक सियासत भी चल रही है प्रदेश में, अब इसी बीच एक और खबर निकल कर आ रही है, आरक्षन पर सरकार का नया फैसला, जी हां पैत्रा, तो देख सकते हैं, आप सरकार आरक्षन प्रतिसत हेतू समीति बनाया, जी हाजाति हूँ, सरकार द्वारा आरक्षन को लेकर एक समीति का निर्मार किया गया है, अब ये जो समीति है, वहत्य करेगी आरक्षन का प्रतिसत, एवं उस पर अच्छे से एक हना इस्टडी करेगी, तो क्या है पूरी जानकारी, देखिए इस वीडियो के स्क्रीन पर आपको सो हो रहा है, प्रसाशन विभाग मंत्राले महानदी भवन नवा रायपूर अटलनगर जीला रायपूर 36 जिसमें अटलनगर दिनांग देखिए दिनांग आपको स्क्रीन पर सो हो रहा है, तो राज्य सासन एतत द्वारा 36 राज्य में नए आरक्षण के अधार पर राज्य या राज्य के बाहर कालला 36 भवन एवं सदन संभार तथा जिला इस्तरी शिदी वर्ती में नियुकती है तू अनुसुजित जन जाती अन्य पिठड़ा वर्ग आर्थिक समीति देगी, एक समीति बनाई गई है जिसमें SC, ST, OBC, EWS के जो आरक्षण है तो उसका वो समीति क्या करेगा साथियो निरिक्षण करेगा उनके बिंदूओं का परिक्षण करेगा और उसी के लिए यह यह जो समीति है उसका गठन 36 गर सरकार द्वारा किया गया है दखिये इस समीति में अध्यक्ष किसे नियुक्ट किया गया है तो स्री केडी कुंजाम जो विशेश सचिव है छत्तिगर समान्य प्रसासन विभाग के उसको अध्यक्ष बनाया गया है चत्तिगर सासन खेलों युवा कल्यार विभाग एमडी दिवान को स्यूक्ष सचिव जो है उसको बनाया गया है सदस्य ठीक है अब सदस्य सायोजग के रूप में एमेश ठाकूर सयूक्ष सचिव छत्तिगर सासन स्वास्यम परिवार कल्यार विभाग इस तरह से अध्यक्ष सचिव सायोजग सद और विभिन्न प्रकार के सदस्यों को लेकर एक समीति बनाया गया है यह जो समीति है उपरवक्त समीति यथा 넷ी स्चिघ्र जो है समान्य प्रसाशन विभाग को जो यह फैसला लेंगी उसका निर्नाया सब्मीट करेंगे ठीके अब इसको तो इसको क्या चीज. का प्रतिसत तो तै कर दिया गया है है ना भई लेकिन इस प्रतिसत अब जो आरक्षर का जो नया नियम लाने जा रही है प्रदेश सरकार उसको अच्छे से एनलेसिस किया जाएगा अच्छे से निशकर्ष उस तक पहुचा जाएगा एक एक बिंदूओं को पढ़ा जाएगा और उसके अधार पर एक निलना लिया जाएगा और यह जो निलना है अतिसी ग्रहो यह जो साथियों जारी किसके लड़ी 36 ग्राजपाल के नाम से अब यह जो राजपाल है उन्होंने इसे जारी किया है अर्थात राजपाल का यह निलना है कि इस तरीके से समिती बनाने के बाद में उसका जो निरा करण है किया जाए तो कहीं न कहीं लग रहा हैं 36 गर में प्रदेश में बंतीन नजर आ रही है जियां साथियों जो भी हो शिक्षक भरती तो होगी ही इसके लिए आप तयारी करते रहें भरती जब भी आएगी जल्दी आएगी और आएगी तो उसके तूरंत बाद में आपका फॉर्म की डोप भरने की डियर शुरू यहिंग